सब्सक्राइब कीजिए हमारे Twin Turbo यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
कुछ टॉप यूजफुल कार एक्सेसरीज हमने चूज किया है जो कि आपके लिए काफी यूजफुल होगा इमरजेंसी में। इसकी सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दिया गए हैं, आप जाके चेक कर सकते हैं।
टोयोटा रश, ये गाड़ी काफ़ी दिनों से सुनने को मिल रहा है कि इंडिया के मार्केट में आने वाला है। हालांकि टोयोटा के इसके बारे में कुछ प्लानिंग है या नहीं, ये गाड़ी सच में इंडिया में आने वाला है या ये सिर्फ एक रूमर है, पूरी डिटेल्स में जानकारी लेंगे इस वीडियो में, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। नमस्कार, मैं हूं रश्मिकांत, आप लोग देख रहे हैं Twin Turbo यूट्यूब चैनल। तो चलिए शुरू करते हैं। बात करें टोयोटा रश के मामले में, ये गाड़ी एक सेवन सीटर गाड़ी है जो कि दिखने में काफ़ी बेहतरीन है। हालांकि इसकी दो हज़ार अठारह लुक काफ़ी बेहतरीन है, ये काफ़ी ज़्यादा मिलती जुलती है होंडा बी आर वी के जैसा। हालांकि टोयोटा की सेवन सीटर गाड़ी है तो काफ़ी बेहतरीन है। जब आप टोयोटा इनोवा क्रेस्टा को देखेंगे, हालांकि ये काफ़ी बेहतरीन सेल्स लेता है इंडिया के मार्केट में। टोयोटा रश को भी काफ़ी ज़्यादा लोग वेट किए हैं इंडिया के आने के लिए। हालांकि ये इंडिया में आएगा या नहीं, चलिए बाद में जानते हैं, पहले जान लेते हैं ये गाड़ी क्या है। अगर बात करें ये गाड़ी की length, width, height, wheel base के बारे में, यानी कि डायमेंशंस में, तो ये गाड़ी लेंथ में four thousand four hundred thirty five M M, width में one thousand six hundred ninety five M M, height में one thousand seven hundred zero five M M है और व्हील बेस में two thousand six hundred eighty five M M है। हालांकि ये होंडा बी आर वी से लेंथ में थोड़े से कम हो जाती है। लेकिन अगर बात करें गाड़ी की इंटीरियर, गाड़ी की एक्सटीरियर फीचर्स के मामले में, तो ये गाड़ी की इंटीरियर काफ़ी बेहतरीन है, काफ़ी प्रीमियम है। हालांकि इसकी थर्ड रो उतना बेहतरीन नहीं कहूँगा, एडल्ट्स के लिए डिसेंट है। हालांकि गाड़ी में आपको काफ़ी अच्छा खासा लेग रूम, हेड रूम मिल जाता है, काफ़ी बेहतरीन इंटीरियर है और फुल लोडेड फीचर भी आपको गाड़ी में मिल जाता है और एक्सटीरियर तो काफ़ी बेहतरीन दिखने में भी है ही। अगर बात करें इसके फीचर्स के मामले में, तो इसमें आपको एल ई डी हेडलैम्प मिल जाता है, एल ई डी डी आर एल के साथ आपको एल ई डी टेल लैम्प भी मिल जाता है, dual zone automatic climate control भी मिल जाता है, ऑटोमेटिक हेडलैम्प का ऑप्शन मिल जाता है, टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम यहाँ पे आपको मिल जाता है, आपको parking sensors, parking camera, navigation, push start and stop button, keyless entry जैसे कई सारे प्रीमियम फीचर्स गाड़ी में मिल जाते हैं। अगर बात करें इसकी इंजन की, तो इंटरनेशनल मार्केट में ये सिर्फ और सिर्फ पेट्रोल इंजन में आता है। एक पॉइंट पाँच लीटर पेट्रोल इंजन जो कि एक सौ चार पी एस के साथ एक सौ छत्तीस न्यूटन मीटर का टॉर्क दे देता है। ये आपको फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक में मिलता है। हालांकि बात करें गाड़ी की इंडिया के आने के चांसेस के मामले में, तो ये लगभग नेक्स्ट दो हज़ार उन्नीस और दो हज़ार बीस के लिए ना ही है। हालांकि टोयोटा की इसके बारे में कुछ भी प्लानिंग नहीं है दो हज़ार उन्नीस और दो हज़ार बीस तक। हालांकि दो हज़ार बीस में कुछ नया प्लान बने तो ठीक है, लेकिन अभी हाल ही में नेक्स्ट दो साल के लिए टोयोटा की रश के मामले में कोई भी प्लानिंग नहीं है कि वो इंडिया में रश को लाएगा। हालांकि ये रश लवर्स या आप बोल सकते हैं जो कि वेट करके बैठे हैं उनके लिए काफ़ी बुरा न्यूज़ है, लेकिन एक काफ़ी बेहतरीन न्यूज़ भी है टोयोटा की तरफ से। टोयोटा एक बेहतरीन दिखने वाली काफ़ी stylish S U V five seater S U V India में लाने वाला है, जो कि सीधे सीधे कम्पीट करेगी Hyundai Creta और कैप्चर की जैसे गाड़ियों के साथ, रेनॉल्ट कैप्चर जैसे गाड़ियों के साथ। और ये सीधे सीधे कम्पीट भी कर सकती है न्यू अपकमिंग टाटा हैरियर के साथ भी, जो कि काफ़ी बेहतरीन रहने वाला है। और अगर आप बात करें ये भी कंपटीशन ले सकता है जीप कंपास के साथ भी। हालांकि जीप कंपास काफ़ी बेहतरीन इंजन के मामले में आ जाता है, लेकिन अगर बात करें ये गाड़ी काफ़ी दिखने में काफ़ी बेहतरीन है। हालांकि ये एक रेवोल्यूशनरी डिज़ाइन होगा इंडिया के मार्केट में, ऑटोमोबाइल के सेक्टर के अंदर काफ़ी बेहतरीन दिखने वाला ये गाड़ी, ये है टोयोटा सी एच आर। हालांकि इसकी आने का कई ज़्यादा चांसेस नहीं था, लेकिन टोयोटा की तरफ से काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ मिल रहा है कि ये गाड़ी इंडिया के मार्केट में आने का काफ़ी ज़्यादा चांसेस है और टोयोटा इसके ऊपर पूरा काम कर रहा है। तो अगले वीडियो में इस गाड़ी के मामले में पूरे डिटेल्स में जानकारी लेंगे, तो प्लीज़ वो वीडियो को ज़रूर देखिएगा। लेकिन अगर बात करें टोयोटा रश के मामले में तो ये गाड़ी इंडिया में नहीं आ रहे दो हज़ार बीस तक, हालांकि उसके बाद आने का चांसेस हो सकता है। तो ये था मेरा राय, ये था मेरा रिसर्च टोयोटा रश के ऊपर। आपको क्या लगा इस वीडियो के बारे में प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। और ऐसे ऐसे नए नए वीडियो देखना चाहते हैं ऑटोमोबाइल्स के ऊपर, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, be safe, bye bye.